Hello my dear friends, मैं sumanjaiswal एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आपका आपके अपने ही यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं mentat के बारे में। mentat टैबलेट्स के बारे में आज हम बात करेंगे, जिसका नाम शायद सभी लोगों ने सुना होगा, जो अक्सर आपने देखा होगा कि छोटे बच्चों को भी खिलाई जाती है, और लोग अक्सर बड़े लोग इसको कंज्यूम करते पाए जाएंगे आपको, क्योंकि ये टैबलेट जो है माइंड यानी मेमोरी को इन्हांस करती है, मेमोरी बढ़ाती है, तो इसलिए लोग इसका सेवन थोड़ा ज़्यादा करते हैं। तो आज के इस वीडियो में आपको पता चलेगा कि आखिर ये mentat जो टैबलेट है ये काम कैसे करती है और इससे जुड़ी बहुत सारी बातें मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगी। आप बस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए mentat, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, इसको जो बनाती है जो कंपनी, उनका नाम है Himalaya. तो ये Himalaya का प्रोडक्ट है और इसकी एक बॉटल में साठ टैबलेट्स आती हैं। और टैबलेट ही नहीं, ये सिरप के फॉर्म में भी आती है, जिसके लिए भी वही सारी चीज़ें लागू होंगी जो टैबलेट के लिए लागू होंगी, जो मैं आपको आगे बताने वाली हूँ। तो देखिए, सबसे पहले बता दूँ कि ये क्या करती है। सब देखिए, ये मेमोरी को बढ़ाती है और जो हेल्दी कॉग्निटिव फंक्शन है, ठीक है, यानी कि जो एक इंसान को नॉर्मल चीज़ें याद होनी चाहिए, उनका concentration होना चाहिए, तो दिमाग संबंधित जो भी समस्याएं होती हैं उसको ये दवा बहुत आसानी से ठीक करने में सहायक होती है। देखिए अब इसमें क्या प्रेजेंट है, इसमें ब्राह्मी है। ब्राह्मी है जिसका बायोलॉजिकल नाम है थाइम लीव ग्रेटियोला। ये क्या करती है कि जो मेमोरी होती है उसको शांत रखती है, दिमाग को शांत रखता है और एकाग्रचित रखने में मदद करता है, यानी ये मेमोरी को और अच्छा शार्प बनाता है ब्राह्मी। फिर इसी में एक और चीज़ है मधुकपर्णी। मधुकपर्णी जिसका बायोलॉजिकल नेम है इंडियन पेनीवर्ट। ये क्या है कि एपिलेप्सी, जिसको मिर्गी कहते हैं, एपिलेप्सी और भी दिमाग संबंधित जो इम्पेयरमेंट्स होते हैं उसको ये दवा, ये मधुकपर्णी ठीक करती है, यानी ये नर्वस सिस्टम पे एक्ट करके नर्वस सिस्टम को स्टेबल करने का काम करती है। फिर अश्वगंधा, जिसको विंटर चेरी भी कहते हैं, तो डिप्रेशन को सही करती है। जो किसी लोग, किन्हीं किन्हीं लोगों में एंजाइटी होती है, घबराहट होती है, किसी सिचुएशन को देख के दिमाग काम करना बंद कर देता है, ये दवा, ये अश्वगंधा उस तरह से काम करता है और मूड को स्टेबल करता है, यानी दिमाग को शांत करके स्टेबल एकाग्रचित करके काम करता है। और साथ ही साथ ये ऑक्सीडि-, ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को कम करता है, और ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को कम करेगा तो जो भी मेंटल फटीग की सिचुएशन है वो भी कम हो जाती है। तो सोचिए ये तीन ब्राह्मी, मधुकपर्णी और अश्वगंधा इस mentat टैबलेट में प्रेजेंट हैं और तीनों ही अपने अपने तरीके से माइंड पे काम करते हैं। तो ये दवा इतनी ही असरदार है क्योंकि इसमें ये तीन कॉन्स्टिट्यूएंट जो हैं ये बहुत ही पावरफुल एजेंट्स होते हैं। अब देखिए, इसका और भी इस्तेमाल है, जैसे अगर किसी को नींद नहीं आ रही है, किसी को कन्वर्जन्स हो रहे हैं, तो उनको भी ये दवा दी जा सकती है। साथ ही साथ अब देखिए, अब जो लोग अक्सर पूछते हैं कि ये टैबलेट कितनी लेनी है, किस क्वांटिटी में लेनी है, और इससे जुड़ी और भी बहुत ज़रूरी ज़रूरी कुछ जानकारियाँ हैं। जैसे कि देखिए, आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूँ, यूट्यूब पे हमारा एक और चैनल है TEN DIRECTIONS NEWS के नाम से, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में शेयर कर रही हूँ। आप प्लीज़ हमारे उस चैनल को भी विज़िट कीजिए और हमें दूसरे चैनल पे भी सपोर्ट कीजिएगा। और अगर ये वीडियो मेरा अच्छा लगे, ईजी लगे, आसान लगे, तो प्लीज़ आप वीडियो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब बनता है। और वीडियो से रिलेटेड कोई सजेशन कमेंट सेक्शन में आप दे सकते हैं। तो देखिए, अब इसको दिन में, दिन में दो टैबलेट हर दिन आपको लेनी होती है। अब इसको हल्के गुनगुने पानी के संग ले लें तो ज़्यादा बेहतर है, ठीक। दिन में दो टैबलेट आपको लेनी है, हल्के गुनगुने पानी के साथ लेनी है। खाने के पहले लें या बाद लें, ये कोई फ़र्क नहीं करता है, ठीक। अब इंपॉर्टेंट बात कि इसको फ्रिज में नहीं रखना है आपको और डायरेक्ट सनलाइट के संपर्क में भी नहीं रखना है, मतलब आप इसको नॉर्मल रूम टेम्परेचर में अपनी अलमीरा में स्टोर करके रख सकते हैं, ठीक है। अब देखिए, मैंने पहले ही बताया सिरप के फॉर्म में भी अवेलेबल है। तो क्या ये प्रेगनेंसी में इसका क्या है? देखिए, प्रेगनेंसी पहले तो आपको बता दूं एक ऐसी सिचुएशन होती है जिसमें कोई भी दवा लेने से पहले आपको डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। फिर भी अगर mentat की बात करें तो प्रेगनेंसी में ये सेफ़ है कि नहीं, इसको लेके बहुत ही बड़ा क्वेश्चन मार्क है, कोई रिसर्च कंडक्ट नहीं हुई है, तो इसलिए ये कहा नहीं जा सकता कि ये सेफ़ है। सेम ब्रेस्ट फीडिंग में भी कोई रिसर्च ना कंडक्ट होने की वजह से, लैक ऑफ रिसर्च की वजह से ये ब्रेस्ट फीड में सेफ़ है कि नहीं सेफ़ है, ये नहीं कहा जा सकता, ठीक। अब इसका क्या है, पेट पे कोई हार्मफुल इफेक्ट है? जी नहीं, बिल्कुल नहीं, कोई हार्मफुल इफेक्ट नहीं है। आयुर्वेदिक medicine है, जितनी डोज प्रिस्क्राइब की जा रही है उतने लें, आराम से लें, तो कोई तकलीफ़ नहीं होगी। mentalhealth और इम्प्रूव होती है इस दवा को लेने से, ठीक है। क्या ये एडिक्शन कॉज करती है, नशा होता है इसको रोज़ रोज़ खाने से? जी नहीं, बिल्कुल नहीं, किसी प्रकार का कोई नशा नहीं होता। इसमें जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो सारे नेचुरल हैं, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती। अब देखिए, ड्राइव वगैरह क्या इसको लेकर इस दवा को खा के ड्राइव किया जा सकता है? हाँ, ऑफ कोर्स किया जा सकता है। कोई ऐसे साइड इफ़ेक्ट्स नहीं रिपोर्टेड हैं कि आप इसको लेने के बाद आप concentration वाला काम ना करेंगे, ठीक है। तो ये इस दवा से जुड़ी कुछ जानकारियाँ थी mentat को लेके जो मुझे लगा आपको बता देनी चाहिए, वो मैंने आपको बताने की कोशिश की। उम्मीद कर रही हूँ अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो लाइक share subscribe कीजिएगा। अब मैं sumanjaiswal आपसे विदा चाहूँगी। अगले वीडियो में मिलेंगे, नई medicine का review करेंगे। तब तक के लिए thank you very much.